मुझे ना फूठ भी लग रही है लेकिन कुछ चटपटा चटपटा खाणिया मन कर दो मैं भावी को देख रही हूं, भावी एक पाटी है, वहाँ पे गई है, यह दर ना कुछ भी प्रोग्राम होता है, जैसे साधी, तो बोलते हैं बला, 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 यह बला, ऐसे बोलते हैं, उचारण सही नहीं हो पा रहा है, क्यांकि मैं कोशिश कर रही हूं यहाँ पे लोगों से मुंडारी में बात करने क्या, बच्चों से भी तोड़े तो भी बात कर रही थी, सही मैं आना चाहिए, घर में ना ममी पापा, मतलब मापाबा लोग बात करते थे, लेकिन इसलिए समझ पाती हूं, बोल नहीं पाती हूं, अपसोस है मुझे, नहीं बोल पाती अभी भी सीखना होगा तो सीख सकती हूं, भावी को देख रही होगा, अगर कुछ लेके आएगी तो खाऊंगी, साम में जाना है, हम लोग का अपना पुराना टोला में हुझार है, उसको गिर्जा टोली बोलते हैं, सुबर हम लोग नदी चले गए नहाने के लिए, तो मै यह नहीं चाप आई, कबर, और आज बारिश हो जाएगी, चाना तो है, यह क्यांडल जलाना है, अगर्भी थी माहा, इसकी गर्भी इंटे मैं यहां पे बैड़ी थी, बेड़ के नहीं है, आई हो अपने पुराने घर में, इसमें कैल तो मैं वो बड़ा टोली वाला दिखानने के लिए दिखाई थी, और आज है यह गिर्जा टोली, गिर्जा टोली में यह घर इतना ही बचा हुआ है, यह इतना ही बचा हुआ है, एक भाईया यहां रते हैं, बड़े पापा के अरों तरफ से हुआ करता था, बहुत बड़ा सा उधर तक था, और यहां बड़ा सा आंगन था, यहां पे बैठने के लिए बनाया हुआ था, और लोग आते थे, मतलब अब सारा कुछ खतम हो गया, पहले जासा नहीं है, तो, कि मीली थी, हमको तो नहीं पता था कि भया की बेठी है, लेकिन बाद पता चला कि भया की बेठी है, अरो धर हाँ भी, बस इस बार हम कैसे कैसे आगए घूमने के लिए मैं इधर से दिखा रही हूं ये है इस तरह से ये रहा हमारे गाउं का आगे एक सो कितना उनिस सो एक का है तो एक सो एक सो चोबिस तैस चोबिस साल हो गया इस चर्च का और आगे उधर आगे में जंगल पहाड़ है पता नहीं ये रास्त कहा जाता है यह हमारा गाउं पुरा ना टोली गिरजा टोली और यह है यहां का स्कूल ऐसे the किसिए कहीं पर अभी तक मुझे वाया इतना साल हो गया किसली मजबूती से बनाया गया है यह स bunkज जो में दर्वाजा है उसका लकड़ी लकड़ी और इधर खेया शी ख्रीडी की सब कितना है हां है हाँ और इस खीडी मिती मिती सब खुला हुआ और तो गया है तो यह ग़Das कि एर से अधर चाए। तो अब साम हो रही है इस साइट कोई नहीं है और हम लब जा रहे हैं चर्च घूम लिए अपना बच्पना बच्पन याद कर लिए इन बच्पन के साथ मैं बता रही थी इन लों को कि कैसे हम लोग आते थे कैसे चर्च में पूरा टाइम घंटों घंटों होता था खुबसूरत वादियों के बीच यह हमारा गाउं तो फ्रेंड्स आज हो गई है साम और हम लोग अपना पूराना टोला गुमे के लिए गये थे गिर्जा टोली और उधर से चर्च वापस घर जा रहे तो बस कितना बनाएंगे ना एक दिन में बहुत लंबा विडियों हो जा रहा है इसलिए आज के लिए इतना ही मिलते हैं कल के ब्लॉग में कल कुछ और क्या-क्या पता नहीं कल का कुछ प्लानिंग नहीं है तो बस आज के लिए इतना ही मिलते हैं फिर इंट्रेस्टिंग और न्यू ब्लॉग में तब तक के लिए बाबाए अभी से गुड़ नाइट एंड टेक केर तो लिए बाए बाए कर दो ऐसे कर दो ऐसे से कर दो हाथ हिला दो हां मेरा भती जब हती ची लग है और एंग जन इधार आओ जल्दी पिछे-पिछे रती है कोई ले जाएगा तो सुंदरी को कि यह ना बहुत व्यस्त रोड है नम बहुत तेज गारियां चलती है तो थो थोबसा दर भी लगता है okay bye